Rajesh Khanna industry के वो एक्टर जो मरते दम तक सुपरस्टार की तरह ही रहे हैं। ये सुपरस्टार वाला टैग उनके दिमाग में छप चुका था और उनकी लाइफस्टाइल भी उसी तरीके से थी, उनके बात करने का तौर तरीका भी वही था। इनफैक्ट अगर बात करें 2009 की तो तब rajesh khanna को bigg boss शो भी ऑफर हुआ था, लेकिन इस शो में जाने के लिए rajesh khanna ने कुछ ऐसी शर्तें रख दी जो चैनल भी नहीं मान पाया। तो चलिए आज कब क्यों और कैसे में मैं आपको बताऊंगी कि rajesh khanna में Bigg Boss के शो में जाने के लिए वो क्या-क्या शर्तें रखी थी। ये बात है ईयर 2009 की। Bigg Boss का शो जिसको टीवी का सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल शो माना जाता है, इस शो ने बहुत बड़ी-बड़ी कंट्रोवर्सीज की है और इस शो में टीवी स्टार्स, फिल्म स्टार्स सभी कोई नजर आते हैं। ये वो टाइम था जब Bigg Boss के शो को होस्ट कर रहे थे amitabh bachchan और इसी टाइम चैनल ने एक आइडिया लगाया कि क्यों ना rajesh khanna को इस शो में एज अ कंटेस्टेंट बुलाया जाए। amitabh bachchan और rajesh khanna को जब ये दुनिया एक साथ देखेगी तो एक अलग ही एंटरटेनमेंट क्रिएट होगा। यही कारण था कि चैनल ने तब rajesh khanna को ऑफर दी शो में आने की। rajesh khanna ने इनिशियली तो कह दिया कि rajesh khanna सुपरस्टार ऐसे ही किसी शो में नहीं जाएगा, लेकिन चैनल वालों के प्रेशर करने के बाद rajesh khanna ने फाइनली चैनल वालों से एक मीटिंग करी। इस मीटिंग में उन्होंने पूरा शो का कंसेप्ट समझा और अपने फाइनेंसेस डिसाइड किए। आपको बता दें कि rajesh khanna को उस टाइम शो के लिए साढ़े तीन करोड़ रुपए ऑफर हुए थे, जो तब तक के Bigg Boss के इतिहास में सबसे ज़्यादा अमाउंट था किसी सेलिब्रिटी को देने के लिए। जब बातचीत करके प्राइस वगैरह सब कुछ ओके हो गई, तब rajesh khanna ने चैनल वालों के सामने एक शर्त रख दी। उन्होंने कहा कि मैं अल्कोहल के बिना नहीं रह सकता हूँ, मुझे हर रोज़ ड्रिंक करना होता है, तो मुझे घर के अंदर ड्रिंक अलाउ किया जाए। तब चैनल वाले शो के कंसेप्ट के हिसाब से rajesh khanna की ये बात नहीं मान पाए और यही कारण था कि ये बात सिर्फ डिस्कशन लेवल तक ही अटक गई और rajesh khanna इस शो का हिस्सा नहीं बन पाए। आगे चलकर ये शो शुरू हुआ। Bigg Boss सीजन 3 की अगर बात की जाए तो इस दौरान हमें शो में नजर आई थी पूनम ढिल्लों, के आर के भी इस शो का हिस्सा थे, विंदु दारा सिंह, शमिता शेट्टी भी तब इस शो में थी। इस शो की स्टार्टिंग तो अच्छी खासी हुई, के आर के की वजह से बहुत टी आर पीज भी इस शो को मिली, लेकिन जिस वक्त के आर के को घर से निकाल दिया गया उनके मिसबिहेवियर के कारण, तब इस शो को टी आर पीज के कारण एक बार फिर से एक वाइल्ड कार्ड एंट्री की ज़रूरत थी और तब चैनल फिर जा पहुंचा rajesh khanna के पास ही। जब rajesh khanna के पास दूसरी बार घूम फिर कर ये Offer आया तो उन्होंने इस Offer को सेकेंड थॉट दिया और उन्होंने डिसाइड किया कि ठीक है, वो इस Show में चले जाएंगे। rajesh khanna का ऐसा कहना था कि जितनी जहर मुझे इस शराब से नहीं मिलती है, उससे कहीं ज़्यादा जहर तो इस घर में है। फाइनली rajesh khanna ने इस Show में आने के लिए हाँ कर दी और उन्होंने कह दिया कि इसी बहाने वो अपनी शराब की आदत से भी दूर हो जाएंगे। इनफैक्ट अगर बात करें amitabh bachchan की, तो तब उन्होंने अपने एक episode में आनंद फिल्म के कुछ डायलॉग्स भी बोले थे, जिससे ये कहीं ना कहीं संकेत था कि जल्द ही rajesh khanna की Bigg Boss के घर में वाइल्ड कार्ड एंट्री होने वाली है। और ऐसी खबरें भी आ गई थी कि rajesh khanna Bigg Boss के सबसे महंगे कंटेस्टेंट होंगे। अब तक इतना बड़ा अमाउंट किसी को भी नहीं दिया गया है। लेकिन जब बाद में rajesh khanna की फैमिली को पता चला कि ये Show किस तरह का है और इसमें कैसी कैसी कंट्रोवर्सी होती है, इसमें जूनियर सीनियर का भी दायरा नहीं रखा जाता है, ऐसे में उनकी फैमिली ने उन्हें इंसिस्ट किया इस Show में नहीं जाने के लिए, क्योंकि उनका कहना था कि Bigg Boss में लोग जाते हैं फेमस होने के लिए, अपनी करियर को रिवाइव करने के लिए। और अगर बात करें rajesh khanna की, तो वो आज भी सुपरस्टार है और आज भी बॉलीवुड के किसी भी एक्टर से उनका नाम सबसे ऊपर ही रहेगा। इसीलिए तब अपनी फैमिली के कहने पर rajesh khanna ने एक बार फिर से Bigg Boss में जाने के लिए ना कह दिया। तो इस तरह से वो Bigg Boss के टीम का हिस्सा बनते बनते रह गए। और फाइनली जिस वाइल्ड कार्ड एंट्री से rajesh khanna आने वाले थे, उसी जगह पर उन्होंने फिर विनोद कांबली को वाइल्ड कार्ड एंट्री दी थी। तो rajesh khanna साहब की यही कुछ बातें हैं जिससे टाइम टाइम पर हमें रियलाइज होता है कि वो सिर्फ स्टार बने नहीं थे, बल्कि उन्होंने स्टारडम को जिया था। स्टारडम उनके रग रग में था। यही कारण था कि वो बातें भी करते थे तो वो डायलॉग्स के रूप में होती थी। कब की और कैसे में आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.